नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
सबसे लंबे cable bridge का PM Modi करेंगे उद्घाटन। जानिए आखिर इसे क्यों कहा जा रहा है इंफ्रा मार्वल। देश में इंफ्रास्ट्रक्चर का एक और नायाब नमूना तैयार हुआ है। यह है सुदर्शन सेतु। यह सेतु देश का सबसे लंबा cable bridge है। इसकी लंबाई दो दशमलव बत्तीस किलोमीटर है। करीब 980 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुए इस ब्रिज को कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्र को समर्पित करेंगे। यह cable bridge ओखा को समुद्र के बीच बसे भेंट द्वारका से जोड़ता है। यूनिक डिजाइन बताया जाता है कि सुदर्शन सेतु का अद्वितीय डिजाइन है। इसमें दोनों तरफ श्रीमद् भागवत गीता के श्लोकों और भगवान कृष्ण की छवियों से सजा हुआ एक फुटपाथ है। इसमें फुटपाथ के ऊपरी हिस्से पर सौर ऊर्जा के पैनल भी लगाए गए हैं, जिससे एक मेगावाट बिजली पैदा होती है। यह पुल द्वारका और भेंट द्वारका के बीच यात्रा करने वाले भक्तों के आवागमन को तो आसान करेगा ही, उनका समय भी काफी बचेगा। पहले नाव का लेना होता था सहारा। सुदर्शन सेतु के निर्माण से पहले तीर्थयात्रियों को भेंट द्वारका तक पहुंचने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ती थी। उन्हें नाव पर निर्भर रहना पड़ता था। मौसम खराब हो तो लोगों को प्रतीक्षा करनी होती थी। ज्वार भाटे में तो स्थिति विकट होती ही है। अब इस प्रतिष्ठित पुल के बन जाने से देवभूमि द्वारिका के प्रमुख पर्यटक आकर्षण के रूप में भी काम करेगा। 2016 में मिली थी मंजूरी। इस पुल के निर्माण को साल 2016 में केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी से मंजूरी मिली थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 7 अक्टूबर 2017 को ओखा और भेंट द्वारका को जोड़ने वाले पुल की आधारशिला रखी। इस परियोजना की अनुमानित लागत नौ सौ बासठ करोड़ रुपए थी, लेकिन बाद में यह संशोधित होकर 980 करोड़ रुपए हो गई। इससे लक्षद्वीप पर रहने वाले लगभग 8,500 निवासियों को भी लाभ पहुंचेगा। टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या है? इस पुल का deck composite steel reinforce concrete से बना है। इसकी चौड़ाई 27.2 मीटर्स है। इस पुल पर दोनों किनारे पर 2.5 मीटर्स चौड़ा फुटपाथ भी बना है। इस पुल की कुल लंबाई 2320 मीटर्स है। तभी तो इसे देश का सबसे लंबा cable bridge, longest cable stayed bridge in India कहा जा रहा है।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.